हे दोस्तों welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों, आज है इलेवेंथ ऑफ फरवरी 2021 और आज की डेट पे रेलवेज का एक छोटा शेयर RVNL का क्वार्टर थ्री का नंबर आया है दोस्तों, बट नंबर आउटस्टैंडिंग आया दोस्तों, चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर चाहे ईयर ऑन ईयर, दोनों सेगमेंट पे यहाँ पे जंप आया है क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के अंदर। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम RVNL का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट बारीकी से चर्चा करते हैं और उसके साथ साथ RVNL की शेयर प्राइस के ऊपर आपका क्या रणनीति हो सकता है उसके ऊपर भी पूरा डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT open कर सकते हैं, जहां पे आपका Brokerage फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आ चुका हूँ RVNL की क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के ऊपर, जो कि आज ड्यूरिंग मार्केट यहाँ पे बीएसई के ऊपर अपलोड हुआ था। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता के रखना चाहता हूँ कि यहाँ पे जितने भी नंबर्स है सारे इन करोड़ के फिगर पे ही है। तो सबसे पहले यहाँ पे दो तरह का रिजल्ट है, consolidated result and standalone result. हम यहाँ पे स्टैंडअलोन रिजल्ट के ऊपर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं यह है करेंट क्वार्टर यानी दिसंबर 2020 का रिजल्ट, यह है लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 का रिजल्ट और यह है लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट। यहाँ पे हम ये तीनों क्वार्टर को एक साथ चर्चा करेंगे, कंपेयर करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आता है हमारा टोटल इनकम। टोटल इनकम इस क्वार्टर में हुआ है 3,864 करोड़ रुपए का, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में हुआ था 3,248 करोड़ रुपए। तो यहाँ पे आप सीधा सीधा देख सकते हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे कितना शानदार जंप आया है टोटल इनकम के अंदर। और लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम हुआ था 3,773 करोड़ रुपए। तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर पे भी थोड़ा बहुत यहाँ पे जंप आया है। तो यहाँ पे at the end total income के सेगमेंट पे year on year and quarter on quarter दोनों सेक्टर पे यहाँ पे जंप आया। तो दोस्तों उसके बाद हम देखेंगे कंपनी का खर्चा कितना हुआ, यानी एक्सपेंसेस, टोटल एक्सपेंसेस जो कि इस क्वार्टर दिसंबर 2020 में हुआ है 3,522 करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में हुआ था 3,030 करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे जैसे कि टोटल इनकम बढ़ा है, साथ में कंपनी का थोड़ा खर्चा भी बढ़ चुका है, यानी एक्सपेंसेस बढ़ चुका है, जो कि लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस हुआ था 3,493 करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर भी थोड़ा बहुत एक्सपेंसेस कंपनी का बढ़ चुका है। अब हम चलिए नीचे चल के देखते हैं कंपनी ने प्रॉफिट कितना कमाया, जो कि कोई भी कंपनी या बैंक के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 9 नंबर लाइन, Net profit for the period, जो कि इस क्वार्टर में दोस्तों रिकॉर्ड तौर प्रॉफिट कमाया कंपनी ने। दिसंबर 2020 की क्वार्टर में टोटल 280 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया है, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 से बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों। आप देख सकते हो एक सौ बहत्तर करोड़ का प्रॉफिट आया था, नेट प्रॉफिट आया था सितंबर क्वार्टर में, वहीं सीधा सीधा नेक्स्ट क्वार्टर में 280 करोड़ का प्रॉफिट, ह्यूज प्रॉफिट गेन हुआ है। और लास्ट ईयर के मुकाबले भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ दिखाई दिया है दोस्तों। लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल प्रॉफिट हुआ था एक सौ सतानबे करोड़ रुपए। तो यहाँ पे आप देखिए ईयर ऑन ईयर चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों सेगमेंट पे ही ह्यूज प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिला। और ये आज जो रिजल्ट आउट हुआ ये ड्यूरिंग मार्केट हुआ, तो सीधा सीधा दोस्तों आज RVNL सुबह से ही थोड़ा सा डाउन चल रहा था, बट जब रिजल्ट आया अचानक से ऐसे स्पाइक हुआ। मैं आपको दिखाऊंगा, चलिए बाद में लास्ट में दिखाऊंगा। तो दोस्तों अभी हम देखेंगे कंपनी का ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर कैसा बढ़ा या घटा। सबसे पहले बेसिक एंड ये डाइल्यूटेड जो कि इस क्वार्टर में है 1.35 का एंड लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में था 0.83 का बाय बेसिक एंड डाइल्यूटेड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे total income and net profit बढ़ने के साथ साथ कंपनी का बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस भी बढ़ चुका है। एंड लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस था 0.95 का। तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर पे भी ज़बरदस्त जंप देखने को मिला बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस के ऊपर। तो दोस्तों एट द एंड अगर मैं बात करूँ रिजल्ट के ऊपर, रिजल्ट तो आउटस्टैंडिंग आया है दोस्तों। RVNL जो कि रेलवेज़ का एक छोटा शेयर है, तीस बत्तीस रुपये का कुछ टाइम पहले बीस पच्चीस रुपये भी मिल रहा था, आज की डेट में ये तीस पैंतीस रुपये के आसपास चल रहा है। आउटस्टैंडिंग कंपनी है और लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही अच्छा है। चलिए अब हम देखेंगे कंपनी का अभी जो करंट क्या प्राइस चल रहा है, क्योंकि अभी मार्केट ऑन है। मैं यहाँ पे आप नोटिस करना प्राइस थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है, चेक करना। मैं गूगल के ऊपर आया हूँ, देखिए एक इकतीस रुपये पचहत्तर पैसे पे चल रहा है। सीधा सुबह से ये शेयर प्राइस आप देखिए पूरा डाउन पे ही चल रहा था, डाउन थोड़ा फ्लैट ऐसे चल रहा था, बट अचानक जब यहाँ से पौने दो पौने दो या पौने तीन बजे के आसपास, ढाई पौने तीन बजे के आसपास ये रिजल्ट आउट हुआ, तब से देखिए अचानक से स्पाइक हुआ और शेयर प्राइस एकदम सीधा सीधा देखिए कहाँ से कहाँ है, तीस रुपये के आसपास चल रहा था, सीधा सीधा बत्तीस रुपये पचास पैसे के आसपास चला गया। तो दोस्तों अब बात करूंगा क्या लॉन्ग टर्म के लिए सही है शेयर। दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बढ़िया कंपनी है। रेलवेज़ का कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट संभालता है, बढ़िया बढ़िया प्रोजेक्ट भी मिलता है, चाहे रेलवेज़ की तरफ से या दूसरे सेक्टर पे भी मिलता है इसको कंपनी को प्रोजेक्ट। बट एक चीज़ आपको ध्यान ज़रूर रखना, मतलब आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा कि कंपनी ये RVNL जब मार्केट में लिस्ट हुआ, यहाँ पे आप देख सकते हो 2019 की अप्रैल की महीने पे, यानी कंपनी का भी जो अगर आप प्रोमोटर होल्डिंग पैटर्न देखोगे दोस्तों 75% की बहुत ऊपर है, ठीक है। तो इसका मतलब है RVNL का OFS का भी, भी आ सकता है। और ये चीज़ हमें IRCTC में भी देखा था कि अचानक प्राइस को फ्लक फ्लक्चुएट करके ऊपर की तरफ भेजा गया पुश करके, उसके बाद उसमें डिस्काउंट भर के OFS आया। बट OFS का भी कोई न्यूज़ नहीं है, बट OFS ज़रूर आएगा, ठीक है। तो आप उसके लिए भी तैयार रहना, बट आपका टारगेट हमेशा लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, चाहे आप ग्राउंड लेवल पे शेयर खरीदा चाहे आप हायर लेवल पे शेयर खरीदा, आपको हमेशा लॉन्ग टर्म के सोच के ही चलना चाहिए, क्योंकि कंपनी अच्छा है, अभी भी बहुत ही कम प्राइस में है, चाहे ये पाँच साल दस साल बाद और प्राइस बढ़ जाएगा दोस्तों, ये सौ रुपये के आसपास चला जाएगा। तो आज की डेट में अगर मैं कारोबार की बात करूँ, आज share price open हुआ था तीस रुपये साठ पैसे पे, हाई टच किया बत्तीस रुपये पचास पैसे, जब रिजल्ट आउट हुआ तब अचानक स्पाइक देखने को मिला। लो आज देख सकते हो ओपन के आसपास ही लो लगाया। यहाँ पे आप देखिए बाइंग साइड से सेलिंग साइड में थोड़ा बहुत यहाँ पे क्वांटिटी ज़्यादा हमें दिखाई पड़ रहा है। अगर मैं आज टोटल कारोबार की बात करूँ, आज इलेवन फरवरी दो बजे का अपडेट है ये एनएससी के ऊपर। टोटल जो नंबर ऑफ क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है अड़तालीस अड़तालीस लाख पाँच हज़ार क्वांटिटी का शेयर उनमें डिलीवरी उठाया जा चुका है तीस लाख चौंतीस हज़ार क्वांटिटी का शेयर। डिलीवरेबल परसेंटेज दोस्तों आउटस्टैंडिंग सिक्सटी थ्री परसेंट के ऊपर डिलीवरी रोज के बेसिस के ऊपर हो रहा है। तो दोस्तों एट द एंड यही बोलूँगा, सबसे पहले चलिए मैं ख़त्म करने पहले आपको दिखा देता हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न जो इसका मेन प्रमोटर है यानी इंडियन गवर्नमेंट, उनके पास अभी भी 87% के ऊपर स्टेक है, ठीक है, यानी इसमें OFS कभी भी आएगा। और ये सेबी का गाइडलाइंस है, आपको पता है कि तीन जब भी आईपीओ आता है उसके अगले तीन साल के अंदर जो प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न है वो 75% या तो उसके नीचे करना चाहिए। तो इसका OFS आना तय है, कभी भी आ सकता है, आज भी आ सकता है, मतलब एक महीने पे भी आ सकता है, हो सकता है कि 2021 के अंदर ही अंदर ही आने का चांस बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि IRCTC के केस में भी देखा था और RVNL का जो OFS का न्यूज़ है वो हमें 2020 की नवंबर दिसंबर में ही पता चल गया था कि दीपम के थ्रू, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ एसेट मैनेजमेंट, वो उसके थ्रू पता चल गया था कि OFS के ऊपर काम चल रहा है RVNL का। तो OFS कभी भी आ सकता है, आएगा तो मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा, आप बस चैनल के साथ जुड़े रहना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना दोस्तों। वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।